जय शिवशंकर मित्रों, मैं आप सभी का सुहृद हरीश पांडे 27 जुलाई 2022 का मकर राशिफल लेकर के उपस्थित हूँ। मैं बतलाऊंगा कि 27 जुलाई 2022 का दिन आप सभी मकर राशि वालों के लिए कैसा रहेगा और शुभ अंक क्या होगा और शुभ रंग क्या होगा और कल का उपाय क्या होगा, अर्थात 27 जुलाई का उपाय क्या होगा। तो वीडियो में बने रहिएगा, आप स्किप मत कीजिएगा वीडियो को। और चर्चा शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप भी अपनी समस्याओं का समाधान मेरे द्वारा चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो चलिए मित्रों, शुरू करते हैं 27 जुलाई 2022 का मकर राशिफल। तो मकर राशि वाले भाई बहनों, आज 27 जुलाई को राशि से चंद्रमा की स्थिति जो है वो छठम भाव में होगी। और मित्रों, छठम भाव का चंद्रमा पूर्णतः सकारात्मक होता है, पूर्णतः पॉजिटिव होता है। तो आज का दिन तो आपके लिए बहुत ही शानदार और सफलतादायक सिद्ध होने वाला है। जैसे आपने सुना होगा कि आज का दिन, आज के दिन मैं विजेता रहा, आज का दिन मेरे लिए लकी रहा, ये स्थिति आज आपके साथ बनने वाली है। आज का दिन आपके लिए बिल्कुल सौभाग्यदायक होने वाला है। आज आप जिन भी कार्यों को करेंगे उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। अपने काम के बीच में रुकावट बनने वाले विरोधियों को भी आप परास्त करते हुए नजर आएंगे। आज कोई भी इंसान, कोई भी व्यक्ति, कोई भी शत्रु आपके कार्यों में रुकावट नहीं बन सकता, क्योंकि आपका आत्मविश्वास प्रबल रहेगा और आपकी बुद्धिमत्ता आपका साथ देगी, जिसके परिणाम स्वरूप आप अपने विरोधियों को करारा टक्कर दे सकने में सक्षम होंगे। अगर आज आप यात्रा करेंगे तो यात्रा भी आपकी सफल होगी। आपकी इनकम आज बहुत अच्छी रहेगी, इनकम में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जो लोग पिछले कुछ दिनों से निगेटिविटी फेस करते आ रहे थे, आज उन्हें निगेटिविटी से राहत मिलने वाली है, ये बिल्कुल तय है। तो आज के इस सफलतापूर्वक जो दिन है आज का, इसका पूरा पूरा लाभ उठाइए। रिलेशनशिप वालों का भी रिलेशनशिप बहुत ही शानदार रहने वाला है। विद्यार्थियों का भी दिल दिमाग पढ़ाई में खूब साथ देने वाला है। उनको प्रॉब्लम हो सकती है जिनकी कुंडली में चंद्रमा की स्थिति वीक हो। तो आप किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाइए, उनकी, उनको अपनी कुंडली दिखाइए और उनसे अपने चंद्रमा की स्थिति जानिए और उस अनुसार उपाय कीजिए और मजबूत चंद्रमा का लाभ उठाइए, ठीक है। और आज का जो दिन है आपके लिए शुभ समाचार से भरा हुआ होगा। कहीं न कहीं से शुभ समाचार आपको सुनने को जरूर मिलेंगे। घर में जो आपके बड़े बुजुर्ग हैं, चाचा हैं, या पिता हैं, माता जी हैं, उनका आपको प्रेम भी मिलेगा, स्नेह भी मिलेगा और आशीर्वाद भी मिलेगा। उनसे आज आपकी बातचीत, आपका व्यवहार बहुत ही मधुर रहने वाला है। आप बिजनेसमैन हो या आप जॉब करते हो, आपके लिए आज फ़ायदे की स्थिति बनी रहेगी, क्योंकि आज का चंद्रमा आपके बिल्कुल पक्ष में है, आपके बिल्कुल साथ है। आज का लकी जो रंग है वो है ब्राउन और जो आज का लकी अंक है वो है नंबर एक। और उपाय तो तब किए जाते हैं जब कोई नकारात्मकता होती है। तो आज के लिए आपको वैसे तो कोई उपाय करने की आवश्यकता नहीं है, किंतु सावन का पवित्र महीना चल रहा है, शिव जी के मंदिर में एक बार जाकर ज़रूर मत्था टेकें और उनका ज़रूर अभिषेक करें। आंवले के रस या गन्ने के रस से अभिषेक करें, आपको आनंद की प्राप्ति होगी और आपके कार्यों में आपको सफलता प्राप्त होगी और निगेटिविटी से भी राहत मिलेगी। जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. तो मित्रों चलता हूँ, कमेंट बॉक्स में जय शिव शंकर लिखना मत भूलिएगा और आपका कोई सुझाव हो तो वो सुझाव दीजिएगा। मुझे आज्ञा दीजिए, जय शिव शंकर।